नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम बात करेंगे डिफरेंट काइंड ऑफ वाइस के बारे में, जैसे कि pipe vice, leg vice, hand vice और pin vice. सबसे पहले हम बात करते हैं वाइस करती क्या है। वाइस हमारा एक होल्डिंग टूल होता है, यानी कि जो हमारे ऑब्जेक्ट को प्रॉपर क्लैम्प करके रखता है एक ग्रिप के थ्रू। अब हम बात करते हैं कि जो डिफरेंट काइंड ऑफ वाइस है, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं किसी, या फिर थ्योरी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको कुछ इसकी चीज़ों का पता ना होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि पहली चीज़ है इसका यूज़, कि हम इसको कहाँ पे यूज़ करेंगे इन डिफरेंट डिफरेंट वाइस को। दूसरा हम बात करेंगे हर एक में कि इनके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं और उन पार्ट्स का क्या material होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है material. और तीसरा हम बात करेंगे कि ये कैसे काम करते हैं, यानी हम बात करेंगे इसमें इनकी वर्किंग की। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं सबसे पहले हम pipe vice की। Pipe vice का जो हमारा यूज़ होता है, जो हमारे राउंड ऑब्जेक्ट होते हैं या सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उनको अच्छे से होल्ड करके रखना होता है। यहाँ लिख देते हैं, इसका यूज़ हम करेंगे राउंड या फिर सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट को अच्छे से होल्ड करने में, उनको ग्रिप करने में। एग्जाम्पल की बात करें, जैसे कि हमारा पाइप बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, पाइप हो गया, ट्यूब्स हो गई, या फिर हमारी शाफ्ट हो गई। बहुत ज़्यादा इसका यूज़ हम पाइप में करते हैं, इसलिए इसका नाम pipe vice पड़ा हुआ है। अब हम बात करते हैं इसमें Different parts की और उनके material की। देखिए ये हमारा हैंडल है और इसमें वर्टिकल अटैच है एक स्क्रू थ्रेड, ठीक है, ये मेरा स्क्रू थ्रेड है। ये दोनों बनाए जाते हैं माइल्ड स्टील के, ठीक है। ये है मेरा माइल्ड स्टील, ये भी है माइल्ड स्टील। फर्दर हमारी ये बॉडी है, पूरे इस pipe vice की बॉडी बनाई जाती है कास्ट आयरन की, और नीचे ये हमारा जाके बेस से कनेक्ट होता है। बेस के नीचे आप इसे बेंच पे भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर कहीं और भी इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए अब हम बात करते हैं इसकी वर्किंग की। वर्किंग इसकी बहुत सिंपल है। जब हम पाइप इस हैंडल को 360 डिग्री रोटेट करते हैं तो जो हमारा स्क्रू थ्रेड है ये लीनियर मोशन में या तो अप या डाउन मोशन करेगा, यानी इससे पता चला हमारा ऊपर की डायरेक्शन में है मूवेबल चाक। अब हम क्योंकि यहाँ पे देखिए ये सॉलिड है, अब मैं इसको यहाँ बना के दिखाता हूँ। ये मेरा हैंडल है, ये हैंडल के नीचे मेरा स्क्रू थ्रेड जा रहे हैं और नीचे इसमें देखेंगे जाकर ये मेरा कुछ इस तरह से यहाँ पर ये है मेरा ऊपर वाला जॉ, जिसको कहते हैं मूवेबल जॉ, ठीक है। नीचे वाला जॉ यहाँ पे मैंने डॉटेड लाइन से बनाया हुआ है और उसके ऊपर मेरा वर्क पीस रखा हुआ है। अब मुझे अगर इसे होल्ड करना हो तो क्या होगा, मेरा ऊपर वाला जा नीचे वाली डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा और इस वर्क पीस के सरफेस के ऊपर आके टच करेगा। ये लीजिए, ये मेरा वर्क पीस है, इसकी सरफेस में टच कर गया और नीचे ये ऑलरेडी फिक्स था मेरे फिक्स जा पर। ये देखिए, ये मेरा फिक्स जा है और ये कुछ इस तरह नीचे कनेक्टेड है, ठीक है। ये फिक्स जा है, ये मेरा वर्क पीस है। अब इसका वर्किंग बहुत सिंपल है। सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो हमारा pipe vice है ये किसी भी राउंड ऑब्जेक्ट को या सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट को फोर पॉइंट से होल्ड करके रखता है। आप देखेंगे पहला पॉइंट ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, यानी कि ये फोर पॉइंट पे वर्क करता है, वर्किंग प्रिंसिपल पे काम करेगा। जब इसको अच्छे से पकड़ लेगा, क्योंकि ये एकदम फ्लैट नहीं होता, इनकी जो सरफेस होती है उस पर नर्लिंग की हुई होती है, ठीक है। नर्लिंग किस प्रोसेस को कहते हैं? जिसमें हमारा एक ग्रिप प्रोवाइड की जाती है सरफेस के ऊपर, ताकि वो अच्छे से किसी चीज़ को क्लाइंब कर सके, पकड़ सके, ठीक है। इस तरह से ये मेरा वर्क करता है pipe vice. अब हम बात करते हैं pin vice की। देखिए जो मेरा pin vice है, नाम से पता चल रहा है ये कैरी करेगा पिन को या पिन जैसी अनेक चीज़ों को। बात करें जैसे कि यहाँ पे मैं बोलूँ वायर ले लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसका नाम pin vice है तो ऑब्वियस सी बात है पिन को भी पकड़ेगा। इसका इस्तेमाल जनरली कौन करते हैं? जो बहुत छोटी-छोटी वायर पे या पिन पे काम करते हैं। जैसे कि हमारा जो हमारी घड़ियाँ ठीक करता है, आपने देखा होगा उसके दुकान पे, वो हमारा pin vice को यूज़ करता है। अभी आप समझेंगे क्यों यूज़ करता है। अब हम बात करते हैं इसके Different Parts की और material की। तो देखिए सबसे पीछे ये मेरा हैंडल है, ये हैंडल बनाया जाता है माइल्ड स्टील का, ओके। ये आगे जाके मेरे स्क्रू थ्रेड से कनेक्टेड है, ये स्क्रू थ्रेड है और इसमें ये इसकी थ्रेड्स हैं, ठीक है। फर्दर ये मेरे एक अदर, ये फिर दोबारा बड़ा होता है डायमीटर में, क्यों? क्योंकि हमारे इसको पकड़ने के लिए मैंने यहाँ पे एक चक इंस्टॉल किया हुआ है और चक ने, चक के आगे, चक के आगे मेरे जॉज हैं, ठीक है। ये जॉज बनाए जाते हैं टूल स्टील के, ये है टूल स्टील, और मेरा जो चक है और हैंडल है ये दोनों माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। अब देखिए ये काम कैसे करता है, बहुत सिंपल है। आपका जो ये जो हमारा पोर्शन है ये हमारे हमेशा इन तीन मतलब दो उंगली और अंगूठों के बीच में रहता है। जब हम किसी ऑब्जेक्ट को पकड़ते हैं, कैसे पकड़ते हैं इसको देखिए, इसका मैं थोड़ा बड़ा फिगर बना के दिखाता हूँ। ये किस शेप का होता है, ये सर्कुलर ऑब्जेक्ट होता है और इसके अंदर मेरे जॉ टाइप्स के होते हैं। कैसे, जैसे आपके लेथ मश-, लेथ मशीन में आपने देखे होंगे कुछ इस तरह से निकले होते हैं। आपके, आपने जब इस बीच में कोई भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट अटकाया, बाद में आप इसको चक की हेल्प से और इस नर्लिंग की हेल्प से घुमाते हैं तो वो इसको ग्रिप कर लेता है और अच्छे से होल्ड कर लेता है। इस तरह ये वर्क करता है हमारा pin vice. अब हम बात करते हैं leg vice की। तो देखिए नाम से इंडिकेट हो रहा है ये एक ऐसी वाइस है जिसमें इसकी एक लेग होगी। ऑब्वियस सी बात है ये मेरा एक वाइस है और इसमें एक लेग होती है।
क्योंकि ये वाइस थोड़ा डायमीटर में बड़े भी हो सकते हैं, छोटे भी हो सकते हैं, इसलिए इनको सपोर्ट करने के लिए एक तो हम जो हमारा फिक्स जॉ होता है, ये मेरा फिक्स जॉ है, ओके, इसको तो मैंने यहाँ क्लैम्प कर दिया, देखिए इसको पूरा इसे होल्ड कर दिया। दूसरा इसकी लेग को भी मैं एडिशनल सपोर्ट कर सकता हूँ, इसके लिए मैंने इसको जो भी हमारा bench vice थी उसकी लेग के साथ फिर दोबारा कनेक्ट कर दिया है। इससे मेरा ये प्रॉपर ग्रिपिंग में आ गया। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल क्या है। तो इसका इस्तेमाल हैवी वर्क के लिए किया जाता है, जहाँ पे भी हमें हैवी काइंड का वर्क करना हो। एग्जाम्पल की बात करें, अगर हमें हैमरिंग करनी है, जैसे जो हमारा ब्लैक स्मिथ है यानी जो लोहार होते हैं वो क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को पहले तो गर्म कर लेते हैं, उसके बाद इसके बीच में अटका देते हैं और उसके बाद इसके ऊपर हैमरिंग करते हैं। इससे ये समझ में आया ये एक ऐसा वाइस है जो हाई इंपैक्ट को बार-बार बियर करेगा, यानी इसके टूटने के चांस ज़्यादा हो होते हैं, इसलिए ये ना टूटे, इसलिए इसका जो material है जनरली जनरली हम रॉट आयरन का बनाते हैं, रॉट आयरन, ठीक है। अगर हम यहाँ पे रॉट आयरन की जगह कास्ट आयरन यूज़ करेंगे ना, तो कास्ट आयरन इजीली ब्रेक हो जाता है हाई इंपैक्ट से, तो इसलिए यहाँ पे इसके ज़्यादातर पार्ट्स हमारे रॉट आयरन के बनाए जाते हैं, जिसमें मेनली हमारा ये मूवेबल जाज आता है और फिक्स जा आता है और लेग आते हैं। अब हम बात करते हैं इसमें अदर्स पार्ट की। प्रिंसिपल सेम है, ये मेरा हैंडल है, ये हैंडल इसमें जनरली इस लेंथ में बड़े होते हैं। जब ये रोटेट करेगा 360 डिग्री, ठीक है, तो ये मेरा जो स्क्रू थ्रेड है, स्क्रू थ्रेड तो लीनियर मोशन करेगा। अभी देखिए समझिएगा, ये लीनियर मोशन करेगा, और जब ये लीनियर मोशन करेगा तो ये जो मूवेबल जा है ये ओपन और क्लोज होता है मेरे एक हिंज के द्वारा। इस पे हिंज होता है, हिंज मतलब एक पॉइंट होता है, अगर आपने इसे कनेक्ट कर दिया तो ये किस कैसी एक मोशन ले रहा है, इसको कहते हैं गोलाकार मोशन, या तो इसे आप इसे गोलाकार कह लीजिए या फिर आप इसे कर्व मोशन कह सकते हैं, यानी कर्व शेप में मूव होता है। जैसे कि आपके जो घर के डोर होते हैं वो हिंज होते हैं, तो वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही ओपन और क्लोज होते हैं। तो इसमें जो रोटेशन है वो हिंज टाइप का है। उसके बाद ये लेग नीचे जाके जिस भी प्लेट में ये अटैच होती है उसके साथ अटैच कर दी जाती है अच्छे से, ठीक है। और ये जो इसमें एक क्या होता है, एक एडिशनल हम स्प्रिंग देते हैं। ये देख रहे हैं आप, ब्लू कलर की ये स्प्रिंग है। स्प्रिंग क्या करती है, जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट या वर्क पीस को पहले तो हम क्लैम्प कर लेते हैं तो ये खुलने की कोशिश करती है। मान लीजिए मैंने यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट था एक, उसको इसके बीच में अटकाया, ये देखिए मेरा ऑब्जेक्ट था, इसको अटकाया, अब मैंने इस पर वर्क कर लिया है, अब मेरे को इसे खोलना है, तो खोलने में मेरे को बहुत हेल्प करती है स्प्रिंग, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करती है।
अब इस तरह ये बहुत सिंपली वर्क करता है। अब हम लास्ट बात करते हैं hand vice की। तो देखिए बहुत सारी वाइसों के नाम से इंडिकेट हो जाता है। अब जैसे ये वाइस है, इससे पता चल रहा है इसका इस्तेमाल हम हाथ में लेकर करेंगे, मगर ये बहुत छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो इस पे इजीली ग्रिप नहीं हो पाते, उसके लिए हम यहाँ पे hand vice यूज़ करते हैं। तो एक तो यूज़ हो गया बहुत छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स की जैसे हम बात कर लें तो जैसे हमारा स्क्रू है, आपको उसे पकड़ना हुआ, ठीक है, या बहुत छोटी-छोटी ड्रिल है, ठीक है, मान लीजिए बहुत छोटी ड्रिल है, रिविट्स हो गए या फिर कीज हो गई, ठीक है। अब क्या होता है, मान लीजिए आपको इस कीज को ग्राइंडिंग करनी है, ठीक है, तो आपको हाथ, आप हाथ से पकड़ के तो कर नहीं सकते क्योंकि बहुत गर्म होती है और आपका हाथ भी एक फिक्स नहीं है, बहुत वाइब्रेट करेगा, तो उसे हम इजीली इसके बीच में फंसा कर इजीली ग्राइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके पार्ट्स की। तो देखिए इसके जो पार्ट्स हैं सिंपल इसकी तरह हैं, दो जो हैं, एक फिक्स जा एक मूवेबल जा। बीच में हमारा ये रेड कलर का स्क्रू थ्रेड है। स्क्रू थ्रेड एडजस्ट किया जाता है विंग नट की हेल्प से, यानी आप इसे अगर खोलेंगे तो जो अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे, यानी खुलते जाएंगे, और इसको खुलने में हेल्प करेगा स्प्रिंग, जैसा भी मैंने यहाँ डिस्कस किया था, ठीक है। क्योंकि ये एक पॉइंट से पिवट होते हैं यानी हिंज होते हैं, तो ये भी एक बेलनाकार डायरेक्शन में ही ओपन होंगे कुछ इस तरह, ठीक है। दोनों हिंज हो गए। उसके बाद हम इसमें बीच में वर्क पीस को अटका के इस विंग नट को टाइट कर देते हैं और हम अपना वर्क कर लेते हैं। क्योंकि आप ये देख रहे हैं ये मेरा जो जॉज है ये, ये टूल स्टील के बनाए जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पे भी जो जॉज थे वो भी टूल स्टील के बनाए जाते हैं। अब सिंपल सी बात है, यहाँ पे हम मैंने फ्लैट करके दिखाया है। कुछ ऐसी आपका मान लीजिए की है जो कि एकदम फ्लैट ना होके थोड़ा सा राउंड शेप में है, तो उसमें आपका जो जॉस की जो शेप है वो थोड़ी सी बदल जाती है। जैसे आपका ऊपर का जा कुछ इस तरह हो जाएगा और नीचे का जा भी कुछ इस तरह से कैविटी वाला बन जाएगा। फिर इसके बीच में आप इसे अटकाइए और जो भी ऑपरेशन आप परफॉर्म करना चाहते हैं वो इजीली कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों डिफरेंट काइंड ऑफ वाइस के बारे में। Thank you for watching.